अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स, मैं हूं kamran और आप देख रहे हैं MLT Hub with kamran। कैसे हैं डियर व्यूवर्स? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है anti insulin antibody test. वक्त ज़ाया नहीं करते, शुरू करते हैं अपना topic anti insulin antibody test. Dear viewers, जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में जो बेल का निशान है उसे भी दबा दीजिए ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल सके। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि anti insulin antibody क्या है। Anti insulin antibody दरअसल में एंटीबॉडीज़ होती हैं जो हमारा जिस्म बनाता है insulin के ख़िलाफ़, उस insulin के ख़िलाफ़ जो मरीज़ों में इंजेक्शन की शक्ल में दाखिल किया जाता है ताकि जो हाई लेवल होता है ग्लूकोज़ का खून में उसको नॉर्मल किया जा सके। जब मरीज़ अपने जिस्म में insulin के इंजेक्शन को इंजेक्ट करता है और ये insulin खून में जाता है तो ये एंटीबॉडीज़ आती हैं और कुछ insulin के साथ अटैच हो जाती हैं और बहुत कम insulin फिर बाकी रह जाता है ग्लूकोज़ के मेटाबॉलिज़्म के लिए और ग्लूकोज़ का मेटाबॉलिज़्म फिर ठीक तरह से नहीं हो पाता। तो नतीजतन ऐसे मरीज़ों में फिर insulin के डोज को बढ़ाना होता है। इस प्रोसेस को, इस फिनोमिना को फिर कहा जाता है insulin रेजिस्टेंस। Insulin रेजिस्टेंस का मतलब क्या है? यानी हमारे जिस्म में जो हमारे सेल्स होते हैं, मसल्स में, फैट्स में या जो लिवर में होते हैं, तो वो insulin को फिर रिस्पॉन्स नहीं करते, जिसके नतीजे में सेल्स के अंदर फिर ग्लूकोज नहीं आ पाता। तो इस प्रोसेस को, इस फिनोमिना को insulin रेजिस्टेंस कहा जाता है। अभी हम बात करेंगे कि इस anti insulin antibodies की कितनी टाइप्स होती हैं जो कि लेबॉर्ट्री में चेक की जाती हैं कि कहीं insulin के ख़िलाफ़ ये एंटीबॉडीज़ तो नहीं बन गई। तो इसकी बेसिकली तीन टाइप्स होती हैं। पहली टाइप है आईजीजी, जो कि आम तौर पर और मोस्ट कॉमनली डिटेक्ट की जाती है और बनती है insulin के ख़िलाफ़। दूसरे नंबर पर है आईजीएम, जो इतनी कॉमन नहीं होती लेकिन ये फिर भी insulin के ख़िलाफ़ बन सकती है। और तीसरे नंबर पर है आईजीई। आईजीई एंटीबॉडी उन मरीज़ों में बनती है जो insulin की वजह से एलर्जी का शिकार हो जाते हैं। जब उनमें insulin इंजेक्ट किया जाता है तो एलर्जी डेवलप हो जाती है ऐसे मरीज़ों में insulin से, तो इनमें आईजीई का लेवल फिर बहुत ज़्यादा बुलंद हो जाता है। अभी हम बात करेंगे कि इस anti insulin antibodies test की तशख़ीसी अहमियत क्या होती है लेबॉर्ट्रीज़ में। तो इस टेस्ट की मदद से हम तशख़ीस कर सकते हैं insulin रेजिस्टेंस की। इस टेस्ट की मदद से हम तशख़ीस कर सकते हैं उन मरीज़ों की जिनको एलर्जी हो जाती है insulin से, और इस टेस्ट की मदद से हम तशख़ीस कर सकते हैं उन मरीज़ों की जिनमें हाइपोग्लाइसीमिया होता है लेकिन उसकी वजह जो होती है तो वो ज़्यादा यूज़ होता है insulin का या insulin इंजेक्शन जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे मरीज़ों में हाइपोग्लाइसीमिया हो जाता है। तो ऐसे मरीज़ों में भी ये टेस्ट बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है। अभी हम बात करेंगे कि anti insulin antibodies का नॉर्मल लेवल खून में क्या होता है। तो इसका नॉर्मल लेवल होता है लेस देन थ्री परसेंट।
अगर थ्री परसेंट से ये बढ़ जाएगा, अबव हो जाएंगे खून में, तो हम कह सकते हैं कि ऐसे मरीज़ों में ये ऑटो एंटीबॉडीज़ डेवलप हो गई हैं insulin के ख़िलाफ़। अभी हम बात करेंगे कि खून का नमूना कैसे लिया जाता है, किस बोतल में लिया जाता है इस टेस्ट के लिए। तो तीन से पाँच एम एल खून का नमूना लिया जाता है रेड टॉप ट्यूब में, सेंट्रीफ्यूज किया जाता है, सीरम को निकाला जाता है और फिर एडवांस एनालाइजर्स पर इस टेस्ट को रन किया जाता है। अभी हम बात करेंगे कि वो कौन सी मेडिकल कंडीशंस हैं या वो कौन सी मेडिकल हालतें हैं जिसमें anti insulin antibodies का लेवल खून में बहुत ज़्यादा बुलंद हो जाता है। तो पहले नंबर पर है insulin एलर्जी, यानी वो मरीज़ जो insulin से एलर्जिक हो जाते हैं तो उनमें anti insulin antibodies का लेवल बुलंद हो जाता है और ख़ासकर आईजीई एंटीबॉडी का। और दूसरे नंबर पर है insulin रेजिस्टेंस, यानी वो लोग जो insulin को रिस्पॉन्स नहीं करते और वो हाइपोग्लाइसीमिया का शिकार हो जाते हैं। तो ऐसी मेडिकल कंडीशंस में insulin के ख़िलाफ़ जो एंटीबॉडीज़ बनती हैं तो इनका लेवल खून में बहुत ज़्यादा बुलंद हो जाता है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया MLT Hub with kamran देखने के लिए। उम्मीद है ये लेक्चर आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, मेरे channel MLT Hub with kamran को सब्सक्राइब कीजिएगा। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।